हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाले हूँ वो काफ़ी यूनिक और बहुत ही लाजवाब है। तो आप सभी ने arbi ki sabji तो बहुत बार बनाई होगी और शायद उसका पकौड़ा भी ट्राई किया होगा, पर ये रेसिपी गारंटी है अभी तक नहीं बनाया होगा, जो काफ़ी लाजवाब है। तो इसके लिए हम लेंगे arbi, जो मैंने आधा k.g. लिया है फ्रेंड्स। और ये देखिए arbi में कौन से भगवान दिख रहे हैं, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे arbi बिल्कुल ताज़ी है, ये बासी arbi नहीं थी। यहाँ पे इसे हमने धो के अच्छे से कुकर में डाला है और एक कप पानी डाल दिया है। कुकर का ढक्कन बंद करके दो से तीन विज़ल लगा लिया है ताकि हमारी arbi जो है वो अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे arbi हमारी बॉयल हो गई है और कुछ देर इसे हमने ठंडा किया है। ये देखिए अच्छे से पक गई है, मतलब ये अस्सी परसेंट कुक होनी चाहिए, ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो एकदम ये बहुत मैशी हो जाएगा। इसे ठंडा करने के बाद इसके छिलके को निकाल लिया है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसके बाद फॉक से या फिर अपने हाथों से ही अच्छे से इसे हम मैश कर लेंगे। इस तरीके से लम्स नहीं रहना चाहिए। तो arbi को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक प्याज बारीक काट के, बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, एक बार ट्राई करिएगा। और एक टमाटर को भी काट के डाला है। फ्रेंड्स आप भी सोच रहे होंगे कि ये सब मैं कच्चा ही इसमें यूज कर रही हूँ, एक बार आप इस तरीके से बना के तो देखिएगा, इतनी टेस्टी बनेगी कि अगर गेस्ट आ गए आपके घर ना तो रेसिपी पूछ के जाएंगे, गारंटी है, और ये उनको बहुत ही पसंद आएगा। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसके बाद हम कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच mustard oil. Mustard oil में बहुत ही टेस्टी बनता है। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच कटे हुए लहसुन, आधी चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच जीरा और आधी कटी हुई प्याज। जो प्याज हमने मतलब बचा के रखी थी थोड़ी सी, उसे हमने इसमें ऐड किया है। अब इन सब तड़कों को बढ़िया से हम फ्राई कर लेते हैं जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इसी के साथ इसमें एक सूखी लाल मिर्च डाली है, क्योंकि हमारे यहाँ बच्चे भी इसे बहुत मन से खाते हैं तो इसलिए <laughs> मिर्च को मैंने कम ही रखा है। अब यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ अमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर। इन सबको अच्छे से डाल के दस सेकेंड तक मसालों को लो फ्लेम पे ही पकाना है। हाई फ्लेम रहेगा या मीडियम तो मसाले जल सकते हैं। इसी के साथ जो हमने arbi को मैश किया था उसको ऐड करेंगे और स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। इन सबको बढ़िया से हमें मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लें और बस इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कटी हुई धनिया की पत्ती। इसे भी बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। गैस को बंद कर देंगे अब। और फ्रेंड्स इसे बनाने में मात्र दो से तीन मिनट ही लगता है, क्योंकि arbi पहले से ही पकी रहती है, तो इसे आप आराम से फटाफट बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। अब इसे हम परोस लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट में इसे निकाल लिया है। आप चाहें तो इसे पराठे के साथ या पूरी के साथ एंजॉय कर सकते हैं।
अदरवाइज़ ये दाल चावल के साथ भी बहुत ही लाजवाब लगता है। कम टाइम में बहुत ही टेस्टी रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं हम। तो फ्रेंड्स, एक बार ये रेसिपी ट्राई ज़रूर करिएगा, बच्चे हों या बड़े सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। सबसे ख़ास बात कि बहुत ही कम तेल में, बहुत ही कम मसाले में आपको ये टेस्टी रेसिपी खाने को मिल जाएगी और आपका टाइम भी बच जाएगा। और फ्रेंड्स, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको arbi ke bharte की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।